अब लोग ट्रेडिशनल डिजाइन्स पड़ रहे हैं उस ट्रेडिशनल डिजाइन के संधर में ही आज हम लोग लेंगे ब्रोकेट ब्रोकेट अति प्राचीन कपड़ा है जिसे आज बनार्सी कपड़े के नाम से जाना जाता है ऐसा कहा जाता है कि बुद्ध ने जब निर्मान लिया था और ताथ उनके जब डैथ हुई थी तब उनका शहरी बनार्सी कपड़े से लपेटा गया था ब्रोकेट मुख्य रुप से गुजराथ सूरत एमदावत आदी में बनाया जाता था किन्तु आजकल इसका मुख्य केंथ बनारस है गुजराथ ब्रोकेट का पहला विविन केंथ है अबूल फजल की अनुसार गुजराथ में साथ प्रकार के ब्रोकेट बनाये जाते हैं इसमें जरी का कारे बहुत ही कम हो रहा है 1798 अर्था 1798 में गुजराथ में एक ब्रोकेट मिला था दीरे-दीरे ब्रोकेट आरंगबाद, दिल्ली, लख्रौव, मुपार, मुर्शिदाबाद, तंजो, त्रिपती वे मद्रास में भी बनाया जाने लगा ब्रोकेट का एक कपड़ा, एलिजबे दुट्य जब भारत आहीं थी, 1962, 1962 में तब उन्हें भी बीट किया गया था हाला कि सूरत में ब्रोकेट बनाने के उद्योग हैं, किन्तु सूरत पटोला का प्रसीद केंद्र है जबकि हम देखते हैं, कि आज बनारस ब्रोकेट का प्रसीद केंद्र है, यहां पर गली-गली में उसके ब्रोकेट के बुनकर मिल जाता है भारत में ब्रोकेट बहुत ही प्राचेएं हैं, यह दोनों ही रंगों में मिलती है सुनेरी में भी वे रंगीन दागों से भी सुनेरी दागों का रंगीन रेशमी दागों साथ मिला कर भी बनाया जाता है यदुर्वेद में भी हमें इसका एक उल्लिक मिलता है भारतिय केम खुआब कर सोनी का कपड़ा भी कहते हैं दीरे दीरे सोनी वे चाल्दी के तार एक्स्ट्रा वेफ्ट में काम लेने लग गए रेश्मी दागे या रेश्मी दागों के साथ सूती दागों का वे प्रियोग आधून क्यूब में शिरू हो गया प्राचीन सर्वे में केवल रैश्मी या सुनेरी दावों का ही प्रियोग वता था इसलिए ब्रोकेट की सारियां उससे में जो मिलती थी फिर बहुती महंगी मिलती थी सारिय इने अपर तो कोई भी वस्तर ब्रोकेट का जो मिलता था वो काफी महंगा होता था रोकेट का प्रचम चरण अठावी शतावदी का है इस काल में केवल फूल या दो पत्यां कभी-कभी फूल और पेट की तरह भूटी बनाते हैं इस काल में महरून, हरा, नीला वे भूरा रंग का प्रियोग में लाया जाता है रोकेट जो के 18 शती में मिला फेशूती तरह 19 शतावदी में कई रंगू में कई डिजाइनों में प्राप्त हुआ इस समय सेल्ग के दावगों का प्रियोग किया जाता था इसके साथ सूती दावगों भी बनने में काम लिए जाते थी सूती दावगों से कपड़ा मजबूर्ट जہता था इसमें हमेशा प्रेन पुनाई होती है सूती या रेश्मी दावगों के लिए या सूती वज़़ी की दावगों से कपड़ा बुनते समय डिजाइन डालने का प्रियोग में लाया जाते ही इसका कोई नियम निये कि एवल रेश्मी या सूती या जही का ही धागे का प्रियोग लाया जाए गुजात के बुनकर नीला अरा मेरून रंग लेते थे 19 से शतागदी में बुकेट से पता चलता है की बनारस के बुनकर भी बुकेट बनाने की कलामे काफे कुछ शलते बुकेट की डिजाइन कुछ इस प्रकार से ये शिकारगा, बेल, जाल ये इस तरह से अलग-अलग डिजाइनों में मिलते थे ब्रुकेट के प्रकार है वास्तविक किमखौब, बाफ्ता, S.B. रमन, हिम्रस, आम्रस ये क्या है वास्तविक किमखौब है इस तरह के ब्रुकेट में सोने वे चांदी के धवों का प्योग किया जाता है इसमें सोने के तारों से कड़ाई की जाती है जैसे सोने के तार महिंगे पड़ने के कारण चांदी के तारों का या चांदी के तारों में सोने का पानी चड़ा कर भी लोग में लाया जाता है यह ब्रुकेट दो दी भारी वे महिंगा भी होता है ये ज़्यादातर साड़ी की पलू, अचकन, ओवर्बोर, फुशों की जेवू, विब्राउस इत्यादों में प्रियोग आता है बाफ्ता ये भी ब्रुकेट का एक प्रकार है ये भी सिल्की दावों से बनाया जाता है ये किम ख्वाव से कम भारी होता है किन्तु हिम्रस वे आम्रस से जादा भारी होता है इस तरह के ब्रुकेट में हम सोने वे चांदी की तारों का विप्रियोग करते हैं किन्तु डिजाइन कुछ हल्की होती है इसलिए इसका प्रचलन बहुत अधिक है जैसा कि हम फिगर में देख रहे हैं कि दो साड़ियां ने वो इसी तरह की निसाइनों के बने हुए है बाफ्ता की डिजाइन बहुत आक्रशित होती है यह ज़्यादा तर ब्लाउस में साड़ी के पल्ले में कुषों की अमुरकी में या अच्चकन पर बनाया जाता है Rpes dovn यह तीसरे प्रचार है ब्रापिर का इस तरह के ब्रापिर में सिल्ख के दवागी को बिक्स करकी बनाया जाता है इसमें इस तरह का एफरेक्ट आता है जैसे बैता होग पाने चौथा प्रकार है हमारा बॐकेट का हीम रस हीम का जैसा हम जानते अर्थात बर्फ डिजाइन का प्रियोग स्थरे से किया जाता है कि बर्फ के रूप में डिशाइन लगती है ये काफी हलका होता है, आदे इसका आजकर ज़ादा तर प्रियोग में लाया जाता है इसमें चोटी चोटी बूटी या फिर तानी बाने को अलग-अलग रंग में रंग लिया जाता है ये इस तरह से लगता है जैसे शंशाइन चमकता हो सूरी इसमें बहुत चमकते हुए सिल्ग का प्योग किया जाता है जातरतर चोली पर ही पनाया जाता है फिफ और पाशमा है आमरस इसे आमुरू भी कहते हैं इसमें कॉटन मिक्स सिल्ग के दागों का प्रियोग क overall जाता है यई सबी ब्रोकेड में सबसे सस्ता ब्रोकेड है इसका प्रियोग इसलिए होने लगा क्योंकि मुसल्मान लोग सिल्ग का कपड़ा नहीं पैनते हैं इस तरह के ब्रोकेट में छोटी छोटी बूटिया मनाई जाते हैं अब हम लोग देखेंगे की ब्रोकेट की टक्नीक क्या है आजकर हम लोग मुखे रूप से काम में लाया जाता है जैसे ब्लाउज, चूली या दूसरे तरह के ड्रस मेटियल में जो की पश्चमी फैशन से चूली हुई होती है हम लोग से घरों की सजावत भी की जाती है वाल पेपर टाइप की स्थेने का इसमें मिलता है ऐसा कहा जाता है कि मुख्मद तुगलक ने कुछ गुनकरों को जो मरारस में बस गेते उन्हें एमदाबार, आरंगाबार बेजा और इस उद्ध्यों को आगे बढ़ाया इत्यास कारों का मानना है कि पहले के समय में भी हिमरू कपड़े को की दो किसमें मुख्य रूप से हमें देखने को मिलती थी जिसमें एक कैप प्रमुक गुल बदन शाह मुमत काल के हिमरू को दोनों किसमें मिलती है जिसमें ताने की दागे को रेजिस्ट टेक्निक से दागों को केवल वेजिटेबल डाई की द्वारा ही रंगा जाता था इसमें मुख के रूप से जिन रंगों का प्रियोग की लिया जाता है वेर हैं सैब्ग्री, औरेंज, वालेट, सैफ्रॉन, एक्सेक्टरा हिम्रू में छोची-छोटी बूटियां सिल्ख के दागों की साइता से बनाई जाती हैं इसमें सते अर्थाद ग्राउंग में भी सिल्ख के दागों से ही बनाया जाता है लेकिन हिम्रू की किस्म इतने अच्छी नहीं होती थी सूती दागों को भी बूटी या फ़््लोरल पैटर्न में कभी-कभी प्रियोग में लिया जाता था जिसे दुर्व्चाओं का डिजाइन भी कहते हैं इस तरह के लिए टकनीक में अंतर रखा जाता था इसमें ताने विर्बाने में अलक अलक रंगों का भी प्रियोंग किया जाता है इस तरह से इस तक्नीक से ये बुकी बनाया जाता है